Hello winners Divine Lights Association team के static awareness quiz segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, चलिए इस सेगमेंट को शुरू करने से पहले हम आप सभी लोगों को आपकी ढेर सारी दुआओं, प्यार, सपोर्ट और बड़े बड़े सैक्रिफाइसेस जो आप हमारे लिए करते हैं, उसके लिए हम आपको दिल से धन्यवाद कहते हैं। अब चलिए शुरू करते हैं ये सेगमेंट। पहला क्वेश्चन है, वनस्पति घी के उत्पादन में प्रयुक्त गैस कौन सी है? आंसर हाइड्रोजन। नेक्स्ट, रेडॉन का रासायनिक संकेत क्या है? आंसर आर एन। नेक्स्ट, किस गैस की आयनिक ऊर्जा सबसे अधिक है? आंसर है हीलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्रिय गैसों का आयनन विभव कैसा होता है? आंसर उच्च। नेक्स्ट, आंतरिक संक्रमण तत्वों की कुल संख्या कितनी है? आंसर 28। नेक्स्ट, NaCl में कौन सा बंध उपस्थित होता है? आंसर आयनिक बंध। नेक्स्ट, एथीन किस प्रकार का यौगिक है? आंसर त्रिबंध यौगिक। नेक्स्ट, एथिलीन किस प्रकार का अणु है? आंसर अध्रुवीय अणु। नेक्स्ट, नाइट्रिक अम्ल किस धातु के साथ क्रिया नहीं करता है? आंसर सोना। नेक्स्ट, सेब में किस प्रकार का अम्ल उपस्थित रहता है? बहुत लोग ना साइट्रिक एसिड लिख देते हैं, इवन हम भी यही करते थे, पता है, लेकिन इसका आंसर होगा मैलिक एसिड। नेक्स्ट, विद्युत तथा चुंबकत्व के बीच संबंध किसके द्वारा स्थापित किया गया था? आंसर माइकल फैराडे द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेट वायुयान में कौन सी ऊर्जा होती है? इसमें दोनों प्रकार की ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा भी होती है और स्थितिज ऊर्जा भी होती है। गतिज और स्थितिज ऊर्जा दोनों। नेक्स्ट, किलोवाट किसकी इकाई है? आंसर क्षमता। नेक्स्ट, कंपन की उत्पत्ति का कारण है? आंसर व्यतिकरण। नेक्स्ट, नर युग्मकों को क्या कहा जाता है? आंसर है शुक्राणु। नेक्स्ट, भ्रूण का एलेंटोस किसमें सहायक होता है? आंसर उत्सर्जन में। नेक्स्ट, लाल रक्त कणिकाएं कोशिकीय श्वसन नहीं करती क्योंकि? आंसर इनमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। कोशिकाओं का पावर हाउस बोला जाता है ना माइटोकॉन्ड्रिया को, लेकिन अगर पावर हाउस ही नहीं होगा तो ये कैसे अपना काम करेगा, है ना? तो इसलिए जो है लाल रक्त कणिकाएं कोशिकीय श्वसन नहीं करती हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माइकोप्लाज्मा द्वारा होने वाले रोग किस अंग पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं? आंसर है श्वसन अंग। देखो जैसे फेफड़ा हो गया, श्वास नली हो गया, ये सब है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पाचन अंग में अम्ल उपस्थित रहता है? आंसर आमाशय। नेक्स्ट, कौन सा अम्ल आमाशय में संश्लेषित होता है? आंसर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। नेक्स्ट, कौन सा एंजाइम प्रोटोजोआ संघ के जंतुओं में नहीं पाया जाता है? आंसर एमाइलेज। नेक्स्ट, कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त शुद्ध करता है? आंसर लिवर, जिसको हम यकृत कह देते हैं। नेक्स्ट, किस तत्व की मात्रा की अधिकता के कारण सब्जियां खराब हो जाती हैं? आंसर है पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर एनाफिलीज मच्छर किस प्रकार अपना भोजन ग्रहण करते हैं? आंसर ये फूलों के रस से अपना भोजन ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट, चाय और कॉफी अधिक पीने से शरीर में किसकी कमी हो जाती है? Answer calcium. नेक्स्ट, हृदय के लिए सबसे स्वास्थ्यवर्धक खाद्य तेल कौन सा है? आंसर है जैतून का तेल, जिसको कि हम कहते हैं ऑलिव ऑयल। तो दोस्तों इस तरह से हमारा ये सेगमेंट हो गया यहीं पे खत्म। और हमको चाहिए आपसे कुछ चीजें, क्योंकि बिना लिए उनको हम जाते नहीं हैं, आप सभी जानते हैं। एक तो होगा आपका बहुत अच्छा स्वास्थ्य, एक तो होगी आपकी ढेर सारी खुशियां, और तीसरा आपकी ढेर सारी सफलता। अपनी खुशियों और सफलताओं को आप हमसे साझा करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए इसी बात के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे, जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का झंडा निरंतर गाड़ते जा रहे हैं। तो दोस्तों इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।
Web view. Finish.